Hi friend, welcome to my YouTube channel Vibrant Academy. आज हम आप लोगों के सामने डिस्कस करने जा रहे हैं फ्लावर के रिप्रोडक्टिव पार्ट को। फ्लावर के रिप्रोडक्टिव पार्ट को यदि हम समझे तो हम इस तरह से समझ सकते हैं कि फ्लावर के रिप्रोडक्टिव पार्ट यानी फ्लावर को चार भागों में हम लोग बांट सकते हैं। सबसे पहला हो जाएगा जिसे कि हम कैलेक्स बोलेंगे। कैलेक्स को बाह्य दलपुंज बोला जाता है, जिसे कि सेपल्स बोलेंगे। उसके बाद आ जाता है क्रोला। क्रोला को जो है दलपुंज बोलेंगे, जिसे कि पेटल्स बोलेंगे। उसके बाद एंड्रोसियम, एंड्रोसियम को बोला जाता है पुमांग। पुमांग यानी मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, जिसका सिंबल ये रहता है। और जैनोसियम, जैनोसियम को जयांग बोला जाता है, जो कि फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, जिसका सिंबल ये है। एंड्रोसियम और जैनोसियम की बात करें तो एंड्रोसियम में दो पार्ट में हम डिवाइड किए हुए हैं। सबसे ऊपर पर आ जाएगा जिसे कि स्टेमेंस बोलेंगे। स्टेमेंस यानी पुंकेसर। पुंकेसर को ही एंथरा भी बोला जाता है और एंथरा के ऊपर पीले पीले जैसे जो है पोलन ग्रेन रहते हैं, जिसे कि परागकण बोलेंगे। और ये किस पे रहते हैं तो ये फिलामेंट पे टिके हुए रहते हैं। जैनोसियम की बात करें तो जैनोसियम को तीन पार्ट में हम डिवाइड किए हैं। सबसे फर्स्ट पार्ट को हम बोल सकते हैं स्टिग्मा। स्टिग्मा यानी वर्तिकाग्र, जिसे कि पिस्टल बोलेंगे। और फिर नीचे स्टाइल, स्टाइल यानी वर्तिका, और ओवरी, ओवरी यानी अंडाशय। तो इतना ही पार्ट फ्लावर का रहता है। एक डायग्राम हम आपको दिखाना चाहते हैं, डायग्राम को देख के तब हम फ्लावर के प्रैक्टिकल को शुरू करेंगे। यदि डायग्राम को देखें तो डायग्राम में सबसे नीचे वाला जिसे कि हम बाह्य दलपुंज बोले, ये है कैलेक्स। कैलेक्स जिसे कि सेपल्स बोलेंगे, और फिर ऊपर वाले को पेटल्स, यहाँ है आपका ये देखिए, हाँ पेटल्स जो है जिसे कि क्रोला बोलेंगे, तो पेटल्स ये फ्लावर के ऊपर वाले पार्ट हैं। तो पेटल्स हो गए और सेपल हो गए, इसको आप समझ लिए। नेक्स्ट यहाँ फीमेल पार्ट की बात करें तो फीमेल पार्ट में सबसे ऊपर में आ जाएगा पिस्टल, जिसे कि स्टिग्मा बोलेंगे, बीच वाले को स्टाइल बोलेंगे और नीचे वाले को ओवरी बोलेंगे। और मेल पार्ट की बात करें तो फिलामेंट जिसपे कि ये टिका हुआ है, ऊपर पे क्या है तो एंथरा। तो यहाँ एक फ्लावर को हम लेते हैं और फ्लावर के देखते हुए हम ये समझेंगे कि कहाँ कौन सा पार्ट अवेलेबल है। यदि हम फ्लावर को देखें तो फ्लावर में देखिए सबसे ऊपर में, जैसे कि हम अभी बात किए हैं, सबसे ऊपर पर स्टिग्मा रहता है। स्टिग्मा जिसे कि हम बोल सकते हैं पिस्टल, ये जो रेड रेड कलर का आपको दिख रहा है, यहाँ रेड कलर का साफ साफ नजर आ रहा होगा आपको, ये रेड कलर वाले सारे के सारे क्या हैं तो ये रेड कलर वाले सारे के सारे फीमेल पार्ट हैं, और जो येलो कलर के हैं ये मेल पार्ट हैं। तो फ्लावर में जैसा हम लोगों ने अभी देखा सेम वही कॉन्सेप्ट है कि ये हमारा फीमेल पार्ट हो गया, ये मेल पार्ट हो गया। तो फीमेल वाले पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, फीमेल वाले पार्ट को स्टिग्मा बोलते हैं। और ये पीला पीला पार्ट जो साइड से सपोर्ट कर रहे हैं, ये जो साइड से सपोर्ट कर रहे हैं, इसको हम लोग बोलेंगे एंथरा।
तो आइए अब हम मेल पार्ट फीमेल पार्ट दोनों को देखते हैं। यदि आपको प्रैक्टिकल में पूछ दिया गया मेल पार्ट, जिसे कि बोल सकते हैं एंड्रोसियम निकालने के लिए, तो एंड्रोसियम निकालना बहुत आसान है। हम क्या करेंगे, एक नीडल के मदद से जो है इनके मेल पार्ट कहीं से भी एक, जैसे हम देख रहे हैं कहीं से भी एक, जैसे यहाँ एक्चुअली हम रूम पे हैं, हमारे पास डिसेक्शन बॉक्स नहीं है, बाकी हम ये समझ सकते हैं इसको देख के कि सिर्फ मेल पार्ट को ही निकालना रहता है लैब में। तो मेल पार्ट जैसे यदि हम निकालें तो एक मिनट, डायग्राम क्लियर नहीं आ रहा है, इसको हम कॉपी पे गिराने की कोशिश करते हैं। देखिए सिर्फ इतना हमको तोड़ के, ये बहुत सारे हैं, इसमें से एक को तोड़ के हमको रख देना है कि यही मेल पार्ट है। इसी में यदि डायग्राम बनाना है तो इसको हम बोल सकते हैं फिलामेंट नीचे वाले को, और ऊपर वाले को हम बोल सकते हैं स्टेमेन, इसी को एंथ्रा बोलेंगे। और इसको देखिए यदि आप हाथ पे लगाते हैं थोड़ा भी, देखिए येलो येलो कलर के बहुत से ये छूट रहे हैं, आपको नज़र आ रहा होगा। तो यही इनके पोलन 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 ग्रेन है जो कि एक जगह से दूसरे जगह फ्लावर पर यदि यही स्टिग्मा पर चले जाते हैं तो यही रिप्रोडक्शन को फर्टिलाइजेशन के लिए बढ़ावा देते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो इसके सेपल्स और पेटल्स को निकाल देंगे बाहर, ताकि हमको प्रैक्टिकल में आप फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट दिखाना है। मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट आप लोग देख लिए, बहुत ईजी है। तो इनको थोड़ा सावधानी से हम लोग निकालेंगे। तो एक एक इनके जो है पेटल्स इनको तोड़ देते हैं हम लोग। देखिए सारे पेटल्स इसके टूट गए हैं। थोड़ा यहाँ रुकेंगे क्योंकि यह टूटने का डर रहता है। बचा हुआ है अभी तक, थोड़ा और सावधानी से करेंगे और देखना है टूटे नहीं, क्योंकि बहुत टफ होता है ये फीमेल वाला। कोई बात नहीं, प्रैक्टिकल में देखिए कभी भी हमको हड़बड़ाना नहीं है कि नहीं निकल रहा है जल्दी करते हैं जल्दी करते हैं, ऐसा नहीं करना है। आराम आराम से करेंगे, प्रैक्टिकल आपका सक्सेस ज़रूर होगा। कुछ पार्ट हैं यहाँ जिसको कि हम देख सकते हैं। ये देखिए मेरा कंप्लीट फीमेल निकल चुका है। आपको यदि फीमेल निकालने के लिए कहा जाएगा तो आपको ये इतना कंप्लीट बेसिक है, आपको ये दिखाना पड़ेगा। ये फीमेल आपका कंप्लीट निकल चुका है। अब फीमेल में क्या क्या है यदि हम इसको समझे तो सबसे ऊपर वाले को हम आपको क्या बोले हैं कि ये स्टिग्मा है।
स्टिग्मा के बाद इसी को हम पेटल्स बोल सकते हैं, पिस्टल बोलेंगे, स्टिग्मा को पिस्टल बोलेंगे। उसके बाद ये स्टाइल हो गया और सबसे नीचे में ओवरी आ गया। तो जनरली यदि आप क्लास नाइन या टेन में पढ़ रहे हैं, क्लास टेन में रिप्रोडक्शन का प्रैक्टिकल है, तो आपको इतना समझना है कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट इतना निकाल के आपको कंप्लीट दिखाना होगा कि कौन सा मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, कौन सा फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। और एक कभी-कभी और आगे पूछ दिया जाता है टीएस काटने के लिए किसका, तो टीएस काटने के लिए देगा आपको ओवरी का। ओवरी का यदि आप टीएस काटते हैं तो एक हम टीएस आपके सामने काट के रखे हुए हैं कि ये जो ओवरी है इनको बीचे बीच काट देना है आपको। यदि काट के आप देखिए तो आपको देखिए कुछ ना कुछ इसमें नजर आने वाला है। ये देखिए छोटे छोटे एग आपको नजर आ रहे हैं, ये नजर आ रहे हैं आपको। तो यही फर्टिलाइजेशन होने के बाद इसके अंदर में एग बनना शुरू हो जाते हैं। तो ये अंडाशय इसको बोल सकते हैं। यहाँ छोटे छोटे एग हैं, आपको साफ साफ दिख रहा होगा, उम्मीद करते हैं। उम्मीद हमको भी दिख रहा है यहाँ कैमरा में, आपको भी दिख सकता है। तो दोनों तरफ एग है, यहाँ भी देखिए इसमें भी एग है, इस तरफ इस तरफ एक से भरा पड़ा है ये। तो यही मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। तो thanks for watching this video. थोड़ा डिस्टरबेंस हुआ है लेकिन उसको इग्नोर कीजिएगा क्योंकि घर पर हैं और घर पर अभी थोड़ा प्रॉब्लम होता है, और जब आपका क्लास रेगुलर शुरू हो जाएगा तो हम क्लास में भी प्रैक्टिकल करवाएंगे। Thanks for watching this video.